shubman gill ने तोड़ा अंग्रेजों का घमंड तो अश्विन ने दिलाई है यहाँ पर जबरदस्त शुरुआत। बता दूं, तीसरे ही दिन पर भारत ने जो है अपनी पहली पारी में सबसे पहले 296 रन बनाए थे, जिसके जवाब में इंग्लैंड ने 253 रन ही बनाए। और इसी के बाद में तीसरे दिन का जो खेल था वो काफ़ी ज़्यादा रोमांचक रहा, क्योंकि भारतीय टीम अपनी दूसरी पारी के दौरान तीसरे दिन पूरे दिन बल्लेबाजी नहीं कर पाई और अपने दसों विकेट यहां पर गंवा दिए। तीसरे दिन पर भारत की शुरुआत काफ़ी ज़्यादा शानदार रही, क्योंकि शुभमन गिल ने भारत की पारी को संभालते हुए यहां पर अपनी सेंचुरी को कंप्लीट किया और बहुत ही शानदार तरीके से 104 रन भारत के लिए यहां पर बोर्ड पर जड़ दिए। पहली पारी में जहां पर यशस्वी जायसवाल ने डबल सेंचुरी लगाई थी, लेकिन इस बार वो कमाल नहीं कर पाए, क्योंकि जेम्स एंडरसन ने 17 रनों के बाद ही उन्हें अपना शिकार बना लिया और इसी के बाद में रोहित शर्मा भी जेम्स एंडरसन की ही गेंद पर 13 रन बनाकर बोल्ड हो जाते हैं। लेकिन अपनी 12 टेस्ट पारियों में लगातार खराब प्रदर्शन करने वाले शुभमन गिल ने भी आज के दिन पर बहुत ही अच्छी बैटिंग करी और भारत के लिए अपनी सेंचुरी को पूरा किया। उन्होंने 147 गेंदों के अंदर दो छक्के और 11 चौकों की मदद से 104 रनों की पारी खेली। इसके अलावा श्रेयस अय्यर ने 52 गेंदों में 29 रन बनाए। वहीं पर छठे नंबर पर आने वाले बल्लेबाज अक्षर पटेल ने 45 रन भारत के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण बना दिए। शुभमन गिल को छोड़कर किसी भी इंडियन बल्लेबाज ने इतनी बड़ी पारी नहीं खेली आज के दिन पर और भारत जो है 255 रनों पर सिमट गई। लेकिन इंग्लैंड की ओर से जेम्स एंडरसन ने दो विकेट लिए, जबकि टॉम हार्टली ने 27 ओवर के अंदर चार विकेट ले लिए थे। और इसी के साथ बता दूं, इंग्लैंड ने अपने दूसरे सेशन की शुरुआत करी, जहां पर 399 रनों के लक्ष्य का पीछा करते हुए सबसे पहले इंग्लैंड की तरफ से जैक क्रॉली और बेन डकेट ने हर बार की तरह ही ओपनिंग यहां पर करनी शुरू कर दी। शुरुआत से ही वो लंबे लंबे चौके छक्के लगा रहे थे, लेकिन यहां पर रविचंद्रन अश्विन की गेंद पर दसवें ओवर के अंदर ही इंग्लैंड का पहला विकेट हमें देखने को मिला। बेन डकेट रविचंद्रन अश्विन की गुगली का शिकार बने और पीछे खड़े विकेटकीपर श्रीकर भरत ने बहुत ही शानदार तरीके से यहां पर उनका कैच लपक लिया और सिर्फ 28 रन बनाकर उन्हें पवेलियन लौटने पर मजबूर कर दिया। और डे थ्री पर इंग्लैंड यहीं पर सिमट जाती है, तो कल के दिन जो है इंग्लैंड को 332 रन बनाने हैं जीतने के लिए और उसी के बाद इंग्लैंड यहां पर दूसरे टेस्ट मैच को जीत पाएगी। लेकिन भारत की तरफ से जिस तरीके से गेंदबाजी हो रही है उसे देखकर लग नहीं रहा है कि इंग्लैंड की टीम 332 रन बना पाएगी। तो आपको क्या लगता है, क्या इंग्लैंड दूसरा टेस्ट मैच भी जीत पाएगी? कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। तो ये था India vs England का सेकंड टेस्ट का डे थ्री का highlights. आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा।